सराफा व्यापारियों ने दिया ग्यापन सराफारियों ने दिया ग्यापन में बताएगे कि दिनांग 3 जनवरी गुरुवार को तीर्थ नगरी उंकारेश्वर में दिन दाहरे सुबे 10 वजे बंदुगधारी लुटेरों ने पारितोष राजेंद्र सोनी को गोली मार कर एवं मिर्ची का उप्योग कर लूट लिया था जिसके पष्चात पीडित पक्ष द्वारा संदिग दारोपियों में सेख की पैचान की जा चुकी है परन्तु पुलिस द्वारा मामले में शीगर कारवाई नहीं की जा रही समय व्यतीत हो रहा है एवं संदिक्द आरोपियों को अपरोक शुरूप से लाब पहुंच रहा है इससे पहले भी 2014 में इसी प्रकार की गटना बेडित परिवार के पिता राजेंदर सोनी के साथ गटित हो चुकी है इस मामले में भी पुलिसास तक आरोपियों का पता नहीं की लगा पाई है हम इस ग्यापन के मादिक मुख्यमंत्री से अप्लिकरते हैं कि स्तानी नागरीकवी डर में कर रहे हैं आशंका है कि इस प्रकार की घटनाओं के पीछे किसी बड़े गुरों का हाथ भी हो सकता है इससे व्यापारी गण देशत में हैं अताशीग्र आरोपियों को पकड़ी जाने की कारवाई की जाए इस दौरान अध्यक्ष आसिश्च चौदरी योगेश नीमा राज को यापारी थे उनका पक्ष्ट थे था कि पुलिस उसमें तौरित कारवाई करें तो मेरे बारा उनको बताया गया है कि उनका इश्च पुलिस और खंडवा की क्राइम राज्च दोनों उस पे कापी शिद्दत के साथ काम कर रही है और उसमें उनके जो आरूपी है वो उन करेंगे मतला भी कहने का कि खंडवा पुलिस को जी खरवों पुलिस क्यावशकता है तो उस पर हम लोग बिल्कुत अत्पर है तैयार है और अपने इस तरह पे हम भी तलाश उनकी कर रहे है उनके जोड़ा दिये गया गया गयापन को मैं मानी मुख्यमंदी जी के नाम से प खंडू इसजड़ी चुर्इड़ा गयाता है